Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं GAIL india limited के बारे में। और देखा जाए तो स्टॉक में कंटिन्यूसली हर दिन ये स्टॉक गिरता ही जा रहा है गाइस। और एक मेजर सपोर्ट स्टॉक ले तो रहा है, बट अगर उस लेवल को भी एक ब्रेक कर देता है तो काफ़ी नीचे तक ये स्टॉक आ सकता है। बट वहाँ पर सपोर्ट लेके अगर ये ऊपर की ओर जाता है तो काफ़ी बड़ी रैली हमें ऊपर की ओर भी नज़र आ सकती है। बट उस लेवल पे सपोर्ट तो ये ले चुका है, बट ब्रेकआउट अगर नीचे की ओर कर देगा तो ये स्टॉक सीधा नीचे की ओर ही आएगा। तो कौन से ऐसे लेवल्स हैं जिनके बारे में आज डिस्कस करेंगे और कौन से लेवल को ब्रेक करने के बाद स्टॉक ऊपर जाएगा, तो काफ़ी कुछ बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो GAIL india limited एक दमदार स्टॉक है। अगर आप एक नए इन्वेस्टर हो और आप ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हो जो डिविडेंड देते हो, तो डिविडेंड के मामले में भी GAIL india limited एक सही स्टॉक है गाइस, और बिल्कुल आप इसमें इन्वेस्ट करते हो क्योंकि डिविडेंड भी ये हर साल देता ही देता है। तो काफ़ी कुछ बातें करेंगे GAIL india limited को लेकर, तो वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो होने वाला है और आपकी कॉस्ट में ही ये शेयर है और मैं उन्हीं स्टॉक्स पे वीडियो बनाता हूँ जो आपको आपकी कॉस्ट में मिल जाए। तो काफ़ी कुछ बातें करेंगे, उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना फोर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। GAIL india limited यहाँ पर अगर देखा जाए तो करंट प्राइस क्या चल रहा है, तो करंट प्राइस की अगर बात करूँ तो एक सौ अट्ठाईस रुपये पैंतीस पैसे पर स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। और देखा जाए तो आज भी इसमें गिरावट है, तीन रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक गिर गया है गाइस। और देखा जाए तो दो पॉइंट पचानवे प्रतिशत की स्टॉक में कंटिन्यू एक गिरावट चल रही है। सो बढ़ते हैं आगे और जाते हैं सीधा चार्ट की ओर। तो चार्ट में अगर देखा जाए तो पहले हम बात करेंगे इस लेवल को। इन लेवल्स को हम बात कर रहे हैं वन वीक चार्ट फ्रेम पर। तो यहाँ पर किस लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, तो गाइस यहाँ पर जो मैंने नीचे की ओर जो यहाँ पर लेवल बनाया है, एक इसका सपोर्ट लेवल है। सपोर्ट लेवल में इसलिए क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो यहीं पर से ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक कंटिन्यू एक ऊपर की ओर जाता हुआ हमें नज़र आ रहा था। और अगर देखा जाए तो स्टॉक में यहाँ पर कुछ पैटर्न्स भी हमें बनते हुए दिख सकते हैं। यहाँ पर पहले तो हमें एक डब्ल्यू पैटर्न बना, फिर वो यहाँ पर से ही एक रिजेक्शन मिला है स्टॉक को इन दो लेवल्स पे, तो यहाँ से कंटिन्यू ये नीचे की ओर आ गया। तो यहाँ पर लगभग इसने कई बार सपोर्ट लिया है, यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, अब ये इस लेवल पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। बट गाइस यहाँ पर अगर यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये एक डबल टॉप पैटर्न भी बन रहा है। बट डबल टॉप पैटर्न बनने के बाद अगर हमें यहाँ पर नीचे की ओर ब्रेकआउट मिल जाता है तो काफ़ी तगड़ी गिरावट आ सकती है। बट अगर यहाँ पर सपोर्ट ले लेता है तो यहाँ से रिवर्स हो जाएगा, तो काफ़ी तगड़ा यहाँ पर प्रॉफिट भी हम इसमें कमा सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों ही तरफ की यहाँ पर कंडीशंस है, बट डिपेंड करता है गाइस, अगर ये डब्ल्यू यहाँ पर जो डबल टॉप पैटर्न है अगर इसे ब्रेक करता है तो स्टॉक इन लेवल्स पे आके रुक जाएगा, पिचहत्तर रुपये तक भी ये स्टॉक आ सकता है। बट अगर ये इसी लेवल से सपोर्ट लेके ऊपर जाता है तो दो सौ रुपये का टारगेट तो इजी तरीके से हम इसमें अचीव कर सकते हैं। तो गाइस कुछ इस तरीके के पैटर्न्स हमें यहाँ पर देखने को हमें मिल रहे हैं, बट यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा वेट करना होगा, क्योंकि अगर मैं एक चीज़ यहाँ पर अगर बताऊँ तो यहाँ पर भी एक डबल बॉटम जैसा पैटर्न आपको दिख जाएगा। एक डबल बॉटम जैसा पैटर्न है और डबल बॉटम में पैटर्न में हम ये देख सकते हैं, यहाँ पर हमें ब्रेकआउट मिला, स्टॉक ऊपर गया, ऊपर गया, यहाँ पर रिट्रेस कर रहा है और सीधा ऊपर जाएगा। तो कुछ इस तरीके का पैटर्न भी हम इसमें देख सकते हैं। बट गाइज यहाँ पर काफ़ी कुछ कंडीशंस है तो स्टॉक में आप दूर रह सकते हो। बट अगर इस लेवल को, कौन से लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, इस लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो बिल्कुल आपको सेल करके बाहर निकल जाना है। बट अगर ये ऊपर जो ट्रेड लाइन मैंने बनाई है एक सौ तैंतीस रुपये के लेवल पे, इसे अगर ये ऊपर की ओर ब्रेक कर देता है तो बिल्कुल आपको बाइंग की ओर जाना चाहिए। तो गाइस ये कुछ लेवल्स थे जो मैंने आपसे शेयर किए और यहाँ पर तो गिरावट ही अभी भी देखने को मिल रही है। और पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर भी अगर देखें तो तीन रुपये पैंतालीस पैसे तक स्टॉक गिर गया है minus two point sixty two percent के हिसाब से। और वन मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाएगा इस तो वन पॉइंट फोर्टी फाइव रुपीज़ तक स्टॉक नीचे की ओर गिरा है माइनस वन पॉइंट ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से। और सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो इक्कीस रुपये तीस पैसे तक स्टॉक में गिरावट है minus fourteen point twenty three percent के हिसाब से। और वही आगे बढ़े ईयर एंड हाफ के पैटर्न पे तो यहाँ पर चार रुपये सत्तर पैसे तक स्टॉक बढ़ा है। और देखा जाए तो यहाँ पर थ्री पॉइंट एटी परसेंट तक स्टॉक में यहाँ पर बढ़त हमें देखने को मिल रही है और चार रुपये सत्तर पैसे तक भी स्टॉक बढ़ा है। वही गाइस अगर देखा जाए यहाँ पर आज क्या कुछ स्टॉक में हुआ तो आज क्या कुछ हुआ है तो ओपन हुआ था एक सौ अट्ठाईस रुपये सत्तर पैसे के प्राइस पे, हाई लगा था एक सौ उनतीस रुपये पचपन पैसे का और लो लगाया था एक सौ अट्ठाईस रुपये का। मार्केट कैप देखें तो मार्केट कैप सत्तावन पॉइंट जीरो एक हज़ार करोड़ का है और मार्केट कैप के हिसाब से क्लियरली पता चल जाता है कि एक मिड कैप स्टॉक है। और पी रेशियो की अगर बात करूँ तो सिक्स पॉइंट इलेवन का पी रेशियो भी स्टॉक का दिख जाएगा। और डिविडेंड की अगर बात की जाए तो फाइव पॉइंट ज़ीरो सिक्स परसेंट का स्टॉक डिविडेंड भी देता है। तो डिविडेंड के मामले में भी स्टॉक अच्छा है गाइस, तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है, इससे अच्छा स्टॉक आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। बट डिपेंड करता है कुछ चार्ट के ऊपर भी, चार्ट जो कहेंगे हम उसी के हिसाब से जाएंगे। और एक सौ इकहत्तर रुपये तीस पैसे का फिफ्टी टू वीक्स का हाई भी है और लो है एक सौ इक्कीस रुपये बीस पैसे का।
तो गाइस यहाँ पर अगर रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल दोनों को देखें तो रेजिस्टेंस लेवल में फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल एक सौ तैंतीस रुपये सैंतालीस पैसे का है, सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ चौंतीस रुपये अड़सठ पैसे का है और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है एक सौ पैंतीस रुपये सत्तासी पैसे का। और सपोर्ट लेवल की अगर बात की जाए एक सौ इकतीस रुपये जीरो सात पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकेंड सपोर्ट लेवल एक सौ उनतीस रुपये अट्ठासी पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल एक सौ अट्ठाईस रुपये उनसठ पैसे का दिख जाएगा। वही गाइस अगर बात करें फिफ्टी टू यहाँ पर क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस है तो बिल्कुल यहाँ पर यहाँ पर जो बढ़ता हुआ प्राइस परफॉर्मेंस भी दिखेगा, गिरता हुआ भी नजर आएगा, फिर बढ़ता हुआ नजर आएगा। अगर देखें तो थ्री इयर्स का माइनस में है, वन ईयर और ईयर एंड हाफ का प्लस में है, बट अगर देखा जाए three months, last three months है वन वीक तक यहाँ पर माइनस में ही आपको ये भी देखने को मिल जाएगा। सो अब बात कर लेते हैं क्या कुछ यहाँ पर ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। तो ट्रेड वैल्यू की अगर बात की जाए तो 78 लाख के समथिंग का जो ट्रेड वैल्यू हमें देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। और देखा जाए यस्टरडे का तो यहाँ पर 71 लाख का ट्रेड वैल्यू है और कॉम्बिनेंट डिलीवरी है 38 लाख के समथिंग का और वन वीक के एवरेज में 81 लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और 38 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा गाइस। और वन मंथ के एवरेज में अगर देखा जाए तो यहाँ पर वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और 54 लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को यहाँ पर मिल रहा है। सो बढ़ते हैं आप आगे और कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े क्या कुछ कहते हैं। और कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर देखा जाए तो 90% जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर बाय के लिए और 10% जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर सेल के लिए। तो गाइस वो एक लेवल देखा जाए तो काफ़ी नाजुक सा लेवल है, ब्रेक करता है तो नीचे आएगा, सपोर्ट लेता है या ऊपर के लेवल को जैसे मैंने बोला 133 का लेवल अगर ब्रेक करता है तो बाय आप कर सकते हो। रेवेन्यूज़ के मामले में 2019 के बाद रेवेन्यू काफ़ी नीचे की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है कोविड के कारण, और नेट प्रॉफिट में भी गिरावट है, बट ये रिकवर करने की पूरी कोशिश करेगा। और शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो काफ़ी स्टेबल है, 51.85% की होल्डिंग प्रमोटर्स की है। एफआई की होल्डिंग अगर देखी जाए तो 18.36% की है और डीआई की होल्डिंग 25.66% और पब्लिक होल्डिंग है 4.14%। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें हमने इस वीडियो में कर ली है और वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.